जैपनिस टेकनोलोजी से लैस्ट बुलेट ट्रेंड भारत में बनाई जा रही है और इसका 80% खर्चा जाइका उठा रही है लेकिन अब तो यहाँ पर जाइका के खुद प्रेजिडेंट भारत में आई हुए हैं अकी हिको जी और ये भी काफी उत्सुक है कि चाहते हैं कि ज पूरा लंबा चोड़ा ट्रैक रिकॉर्ड ही है कि जब से इनके देश में बुलेटन दोड रिये एक भी मेजर नहीं हुए है और इसका रीजन है सेफ्टी सेफ्टी इनके लिए टॉप नौच प्राइवरिटी है इसके लावा जैपान भारत की काफी जादा टेक्नोलोजी की साइड में भी मदद कर रहा है रिसेंटली आपने अश्विन वैश्णव जी का भी पोस्ट देखा होगा ट्विटर में यहां पर आप देख सकते हो कि कैसे ये डिजिटल मिनिस्टर ऑफ जपान के साथ मिले और काफी सारी चर्चाइं की और इमर्जिंग टेक्नोलोजी भारत को कैसे बेनिफिट हो सकता है डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्टर्चर और हाद में इनके वंदे भारत का एक काफी अड्वैंस मॉडल भी नजर आ रहा है खेर जायका के प्रेजिट ने ये भी बताया कि जपान के पास भी वैसे काफी सारी हाइश्पी ट्रेने मौजुद है लेकिन ये बता पाना एक्स्ट्रीमली डिफिकल्टे की ये प्रोजेक्ट कब कंप्लीट होंगे बिकॉज ये बहुत ही मेगा प्रोजेक्स रहते हैं और प्रोजेक्स परफ़िकली पॉसिबल हो पाना ये एकक जाधा चैलेज होता है बाट ये सबसे जाधा मैटर करता है सेफटी तक को भी सीरी तक मौड़न ट्रेन दे रहे हैं E5 series की shinkansen फिर उसके बाद आती है इस एक series की shinkansen जो जैपन ने recently develop की थी और उसकी भी speed लगब बताई जाती है कि 19-20 का ही फरक है 320 से 350 km पर आर की इसकी top speed है हलांकि काफी सारे factors पर speed भी depend करती है जैसे track condition कैसा है weather कैसा है और various other variables speed finally bullet train के completion target की बात करें तो target लिया गया है कि 2026-27 में हम bullet train भारत में operational कर देंगे इसके बारे में आपकी क्या रहा है अपनी definitely comments में उताईएगा